हे गाइस तो आज मैं इस सिंपल से Woolen top को बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइनर सा लुक देने वाली हूँ। तो ये बहुत ही खूबसूरत सा लुक देगा इसे। तो पूरा वीडियो देखना फ्रेंड्स, और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, शेयर कर देना, लाइक कर देना। और हाँ फ्रेंड्स, मैं हूँ सोनम और मैं इसी तरह से आपके लिए नए नए वीडियोस लेकर आती रहती हूँ। आप चाहे तो मेरे चैनल में बहुत सारी चीज़ों को चेक कर सकते हैं, इयररिंग्स है, ज्वेलरी, मेकअप से रिलेटेड, होम रेमेडीज़, तो बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। ये छोटी सी बारीक ग्लास की मोतियाँ होती है, कांच की बनी हुई मोतियाँ होती हैं, तो आप इसमें से कोई भी कलर आप चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैं पिंक या ग्रीन दोनों में से एक ही कलर यूज़ करने वाली हूँ। तो ये आ, कट मिरर्स हैं जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के शेप में होते हैं। और ये गोल्डन कलर की हाफ कट बीड्स भी मैंने लिए हैं, इससे बहुत ही खूबसूरत सा लुक उभर कर आएगा। तो मैंने ये कपड़ा इसलिए यहाँ पे लगा दिया है अंदर की तरफ, क्योंकि आप चाहे तो यहाँ पर कोई और भी प्लास्टिक की शीट भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने ये इसलिए किया क्योंकि ये ग्लू से चिपक ना जाए। वैसे नॉर्मली ग्लू अंदर की तरफ नहीं जाएगा, बट फिर भी मैंने सेफ्टी के लिए इसे यहाँ पर यूज़ किया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने fabric ग्लू यूज़ किया है। आप चाहे तो फेविकॉल भी यूज़ कर सकते हैं, बट वो शायद वॉश करने में ज़्यादा जल्दी निकल जाए इससे। बट फ्रेंड्स, आप कोई भी ग्लू यूज़ कर सकते हैं नॉर्मली, बट ये इजी होता है और बहुत ही कम में ये सारी चीज़ें मिल भी जाती हैं। तो आप इससे DIY करें, बहुत ही अच्छा होगा। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले नेकलाइन बना रही हूँ और उसके लिए मैं ये गोल्डन हाफ कट मोतियों को यूज़ कर रही हूँ। तो अब मैं यहाँ पे यूज़ करने वाली हूँ ये कट मिरर्स को, जो मैंने अलग-अलग दो शेप में यहाँ पर डिफरेंट शेप में रखा हुआ है, और इससे बहुत ही ज़्यादा और भी ज़्यादा खूबसूरत हो जाएगा फ्रेंड्स। तो पहले हम इसका पूरा प्रॉपरली ये गोल्डन कलर वाली मोतियों को प्रॉपर अच्छे से लगा लेंगे, पूरे नेक पे राउंड शेप देंगे और बहुत ही ईजी होता है। आप चाहे तो ग्लू एक साथ ही इस तरह से अप्लाई कर लेना फ्रेंड्स। उसके बाद आप किसी भी चीज़ से इस तरह से मोतियों को एडजस्ट कर लेना, अच्छे से इसमें चिपका देना। वीडियो के लास्ट में मैंने दिखाया भी है इसे पहनकर, तो आप वहाँ भी चेक कर सकते हैं कि ये बनने के बाद कैसा लुक दे रहा है। पहनने के बाद ये बहुत ही खूबसूरत सा लुक दे रहा है फ्रेंड्स, क्योंकि सिंपल ये बहुत टाइम से sweater मेरे पास पड़ा हुआ था, ये Woolen top मेरे पास पड़ा हुआ था, बट मैं इसको पहन नहीं रही थी क्योंकि बिल्कुल ही ब्लैक था और बिल्कुल सिंपल सा लुक दे रहा था। बट अब ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हो गया है। तो आप प्रॉपरली वीडियो चेक कर लेना, बहुत ही आसान है, बहुत ही जल्दी से बन जाता है ये डिज़ाइन और बहुत ही ईज़िली आप इसे बना सकते हैं, घर पे बना सकते हैं। और आपको इसके लिए बहुत ही ज़्यादा ना तो टाइम लगने वाला है और ना ही आपको बहुत ही ज़्यादा परेशानी होने वाली है किसी तरह के डिज़ाइंस को लेकर, क्योंकि ये बहुत ही सिंपल डिज़ाइन है और बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है। आप ईज़िली इसे बना भी सकते हैं और ये और बाकी के हैवी डिज़ाइन से बहुत ही ज़्यादा सिंपल और बेस्ट लुक देने वाला है आपको। तो फ्रेंड्स, इसे ज़रूर ट्राई करना। आप चाहे तो डिफरेंट कलर के sweater पे भी सेम डिज़ाइन आप क्रिएट कर सकते हैं। बस आप चाहे तो मोतियों का कलर आपको जो भी पसंद हो, सिल्वर या कोई डिफरेंट कलर, वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये बहुत ही खूबसूरत सा लुक देगा, आप इसे ज़रूर ट्राई करना फ्रेंड्स। तो देखो यहाँ पर मैंने ये आ, आ, ये जो कट Mirror है उसे यहाँ पे मैंने प्रॉपरली सेम राउंड शेप में ही इसे इस तरह से प्रॉपरली चिपका दिया है और ये बहुत ही ज़्यादा और भी ज़्यादा खूबसूरत हो गया है ये। अब मैं यहाँ पर यूज़ करने वाली हूँ ये दूसरे शेप वाले कट Mirror को और यहाँ पर मैं यूज़ करूँगी सेम ग्लू और उसके बाद मैं इस पर जो छोटी सी हमारी ग्रीन वाली मोती है उसे मैं अप्लाई कर दूँगी। आप चाहे तो सेम डिज़ाइन आप ब्लाउज़ पे भी क्रिएट कर सकते हैं या कोई नॉर्मल टॉप पे भी आप क्रिएट कर सकते हैं, पार्टी वेयर टॉप या ब्लाउज़ पे आप ये क्रिएट कर सकते हैं क्योंकि ये ब्लाउज़ के लिए बहुत ही सिंपल लुक होगा जिसे आप नॉर्मली कहीं भी पहन के जा सकेंगे। तो और कलर आप चाहे तो जो भी आपको पसंद हो वो कलर यूज़ कर लेना यहाँ पर मोतियों का, बट आप शेप ये ट्राई कर सकते हैं और ये बहुत ही खूबसूरत आपके ब्लाउज़ के लिए भी लुक देगा। तो फ्रेंड्स मेरा एक और चैनल है, वहाँ भी आप जाकर सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि वहाँ पर आपको बहुत सारी होम रेमेडीज़ और नेल आर्ट से रिलेटेड वीडियोस आपको मिल जाएँगे। तो आप अगर चाहो तो वो भी सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी और वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होगा। अगर ये डिज़ाइन आपको पसंद आया हो तो ज़रूर कमेंट कर लेना फ्रेंड्स। और ये डिज़ाइन मैं प्रॉपरली यहाँ पे राउंड शेप में ही प्रॉपर बनाऊँगी, जो सेम हम क्रिएट करेंगे इस तरह से। आप चाहे तो एक साथ इसे इस तरह से जो Mirror है उसे चिपका लेना आप ग्लू के साथ। साथ अगर आप इसे चिपकाते हैं तो ये और भी ईजी हो जाएगा आपको बनाना और प्रॉपरली आपको एक शेप नहीं मिल जाएगा क्योंकि या अगर आप चाहे तो इस पर बारीक निशान भी बना सकते हैं। और उसके बाद अगर आपको प्रॉपर शेप नहीं समझ में आ रहा हो तो बट आपको इजली हो जाएगा फ्रेंड्स, आप पहले से ट्राई भी कर सकते हैं। तो ये प्रॉपरली मैंने इस पर सेम डिज़ाइन से इस तरह से राउंड में शेप दे दिया है। ये सारी चीज़ें आपको ऑनलाइन बहुत ही ईज़िली मिल जाएँगी या आसपास अपने मार्केट में आप पता करेंगे तो वहाँ भी सारी चीज़ें मिल सकती हैं। तो फ्रेंड्स, और ये बहुत कम में मिल जाता है और fabric ग्लू भी आपको आसानी से ईज़िली आपके मार्केट में मिल जाएगा या नहीं मिलता तो ऑनलाइन भी बहुत ही कम प्राइस में आप सारी चीज़ें आपको मिल जाएँगी। तो यहाँ पर मैंने देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर इस तरह से मैंने शेप दिया है ताकि ये एक फ्लोरल सा लुक दे और थोड़ा और ज़्यादा खूबसूरत हो जाए। और आप चाहे तो यहाँ पे डिफरेंट राउंड शेप वाले Mirror से भी डिज़ाइन बना सकते हैं। तो आपको जो भी डिज़ाइन पसंद हो आप ट्राई कर सकते हैं। ये वाला भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। तो तो मुझे ज़रूर शेयर करना आप कि आपने कौन से कलर के sweater पे ये डिज़ाइन क्रिएट किया और कैसा रहा आपके लिए ये डिज़ाइन। और फ्रेंड्स सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और शेयर भी कर देना और लाइक भी कर लेना friends. Thank you so much friends अपना प्यार देने के लिए। तो मैं इसी तरह से आपके लिए नए नए वीडियोस लेकर आती रहूँगी और अगर आप चाहते हैं कि मैं किसी और चीज़ पे आपको कोई डिफरेंट तरह का डिज़ाइन क्रिएट करके दिखाऊँ तो कमेंट कर लेना, मैं सेम डिज़ाइन क्रिएट करने की पूरी कोशिश करूँगी। तो हमारा D I Y woolen top बनकर रेडी हो गया है और ये देखो इसका फाइनल लुक मैंने इसे पहना है और ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत सा लुक दे रहा है। तो मैं, मुझे भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। आपको कैसा लगा ज़रूर शेयर करना। Thank you so much friends.